गुड इवनिंग, नमस्कार, सुस्वागतम। मैं हूं अनोखा अंकित। पिछले हफ्ते गायब था। अब भाई बॉस छुट्टी दे तो छुट्टी लेनी चाहिए, वैसे भी बॉस लोग छुट्टी देते कहाँ हैं। तो पिछले हफ्ते मुझे मिली थी छुट्टी क्योंकि बॉस को करना था स्पेशल शो, तो उन्होंने कर लिया शो। मैं आ गया हूँ वापस अपना वही शो लेकर जहाँ होती है सिर्फ और सिर्फ स्पोर्ट्स की बात, क्योंकि ये है शो sports busters. अब भाई साउथ अफ्रीका वर्सेस इंग्लैंड का जो पहला ओडीआई चार को होना था वो आज हो रहा है। कोविड के कारण वो पोस्टपोन हो गया। एंड इसके अलावा न्यूजीलैंड वेस्ट इंडीज की टेस्ट सीरीज चल रही है, इंडिया ऑस्ट्रेलिया की ओडीआई सीरीज खत्म, टी ट्वेंटी चल रही है। मतलब ऑल इन ऑल क्रिकेट तो धमाकेदार तरीके से चल रहा है, इवन फुटबॉल भी बड़े धमाकेदार तरीके से चल रहा है। बट हम अभी भी अटके हुए हैं आईपीएल पर, तो कोशिश करते हैं आज आईपीएल को ख़त्म ही करते हैं। भाई छियालीस मैच खत्म हो चुके हैं, दस बारह मैच कुछ बाकी हैं, तो आज उम्मीद है कि पूरा ख़त्म करके निपटारा करेंगे, क्योंकि बहुत सारी लीग्स हमारे पास हैं जिसको मुझे आप लोगों से बताना है, फिर फुटबॉल भी है। तो आई है आ, मेरे हिसाब से तो कंटेंट की कमी कहीं पे भी नहीं है। तो चलिए शुरुआत करते हैं 47 मैच से, देखते हैं फैक्ट के लिहाज से क्या कुछ था। Did you know देखते हैं, अगर हमको कुछ नहीं मिला तो सीधे मैच पर रुख करते हैं। भाई मेरे एक लिसनर्स ने मुझे बताया कि भाई सर आप सैंतालीस मैच कंप्लीट कर चुके हैं, अड़तालीस मैच से आपको जो है शुरुआत करनी है। धन्यवाद। अगर आप भी चाहते हैं कि आप मेरी मदद कर सकें जहां मैं फंस रहा हूं, तो बस करना क्या है, मैं आपको शो के अंत में बताऊंगा आप कैसे मुझसे मुझे मदद कर सकते हैं। मेरे पास हैं बहुत सारे facts and did you know, तो चलिए पहले शुरुआत करते हैं did you know से। Mumbai and RCB have lost the fewest wicket wickets have the highest scoring rate and the best ball, ball per boundary ratio, यानी कि बहुत अच्छा रिकॉर्ड है इन दोनों ही टीमों का। इन अबू धाबी की बात करें, मुंबई इंडियंस have average जो है वो 187 है। uh, वहीं uh, बात करें बैटिंग फर्स्ट और अदर टीम्स की जो है एवरेज है वो ओनली 151 है, यानी कि मुंबई बैटिंग फर्स्ट जब करती है अबू धाबी में तो बड़ा ही कमाल का खेल का प्रदर्शन वो करती है। नेक्स्ट है while playing for RCB AB de Villiers has average 56.27 in the 17 matches against Mumbai Indians at strike rate of 152.46, यानी कि एबी डिविलियर्स मुंबई की बहुत वजीहत करते हैं, बहुत तगड़े से उनकी जो है वो धुलाई करते हैं। चलिए बढ़ते हैं फैक्ट्स की तरफ और देखते हैं हमारे पास फैक्ट्स क्या क्या हैं।
तो इसमें Abu Dhabi in IPL 2020 सत्रह मैच खेले जा चुके हैं। ओपन जो फ़ील्ड जो है सात बार है, जिसमें जीता एक है और हारे पाँच हैं। M S Dhoni the season opener against M I in the only captain to win after opting to field first in matches in Abu Dhabi this season. भाई, ये कमाल का फैक्ट था कि सात मैच सत्रह मैच खेले, जिसमें से सात जो हैं वो बैटिंग फ़र्स्ट मांगी गई, फील्डिंग फ़र्स्ट, और उसमें से सिर्फ़ एक मैच जीता, वो भी धोनी ने मैच जीता। चलिए आगे बढ़ते हैं middle overs run rate IPL में क्या रहे? तो मुंबई टॉप करती है आठ दशमलव पाँच दो की जो है रन रेट से। आठ दशमलव तीन तीन पंजाब, आठ दशमलव चौदह दिल्ली, सात दशमलव छियानवे राजस्थान, सात दशमलव सतहत्तर सनराइज हैदराबाद, सात दशमलव चवालीस के के आर, सात दशमलव पैंतीस सी एस के एंड छः दशमलव आठ शून्य आर सी बी। यानी कि मिडिल ओवर्स में बहुत ही घटिया प्रदर्शन जो है वो रहता है आर सी बी का। बात करते हैं कोहली वर्सेस बुमराह की आईपीएल में। बारह इनिंग खेली हैं, 115 रन बनाए रन बनाए हैं, अठहत्तर बॉल्स खेली हैं, तीन बार आउट हुए हैं, स्ट्राइक रेट एक सौ सैंतालीस दशमलव सात चार की है। ठीक ठाक प्रदर्शन है, कुछ बुरा नहीं है। A B de Villiers versus Bumrah की अगर बात करें तो इसमें जो है एक से पंद्रह ओवर के बीच पैंतालीस बॉल्स खेली हैं, तिरालीस रन बनाए हैं और दो बार आउट हुए हैं। स्ट्राइक रेट सौ से नीचे है तिरानवे का। अगर वहीं 16 से 20 की बात करें तो 23 बॉल खेली हैं, 55 रन बनाए हैं, आउट नहीं हुए हैं और स्ट्राइक रेट है 239 का। यानी कि डेप्थ ओवर में बुमराह ए बी डिविलियर्स के जो है घूम जाते हैं 360 डिग्री में घुमा देते हैं, यूँ करो यूँ कहें डिविलियर्स। चलिए बात करते हैं देवदत्त पडिक्कल की स्ट्राइक रेट की स्पिन के खिलाफ इस सीज़न में क्या करा उन्होंने। पहले 11 मैचेस में उनकी स्ट्राइक रेट जो थी, पहले जो उनकी जो थी एक सौ दो दशमलव दो नौ की थी स्ट्राइक रेट, चार छक्के जिसमें थे और चौवे थे और एक छक्का था। बात करें अगर इस मैच की जिसकी हम बात कर रहे हैं, वो उसमें 208 की जो है उनकी स्ट्राइक रेट थी, जिसमें आठ चौके थे और एक छक्का था। यानी कि कुल मिलाकर पडिक्कल अच्छा करा है उन्होंने इस सीज़न में। बात करते हैं Pollard to AB de Villiers in IPL. छः इनिंग खेली हैं और छः इनिंग में से बाईस गेंदें खेल पाए हैं, तीन रन बना, तेईस रन बना पाए हैं, तीन बार आउट हुए। यानी कि डिविलियर्स जो है वो पोलार्ड के आगे चल नहीं पाते हैं। बात करते हैं जसप्रीत बुमराह कि आरसीबी के खिलाफ इस सीज़न में क्या किया है।
दुबई में बात करें तो 28 सितंबर को जो मैच हुआ था उसमें चार ओवर में बयालीस रन दिए थे, कोई विकेट नहीं निकाला था, दस दशमलव पाँच शून्य की इकॉनमी थी जो कि बहुत ही बेकार है। फिर बात करें दुबई में 28 अक्टूबर को जो मैच खेला था उसमें चार ओवर चौदह रन तीन विकेट निकाले थे और इकॉनमी मात्र तीन दशमलव पाँच शून्य की थी। यानी कि जसप्रीत बुमराह ने अपना बदला जो है वो ऑलरेडी ले लिया है। अब बात करते हैं श्री सूर्य कुमार यादव की। अबू धाबी में उन्होंने क्या करा है? सत्रह रन बनाए हैं सोलह बॉलों में सीएसके के खिलाफ, सैंतालीस बनाए हैं अट्ठाईस बॉलों में केकेआर के खिलाफ, सात बॉलों में दस बनाए हैं किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ, सैंतालीस बॉल में सेवेंटी नाइन रन यानी उनहत्तर रन बनाए हैं। उन्होंने नॉट आउट रहते हुए राजस्थान के खिलाफ तिरपन बनाए हैं बत्तीस बॉल में दिल्ली के खिलाफ, दस बॉल में दस के के आर के खिलाफ, चालीस रन बनाए छब्बीस बॉल में राजस्थान के खिलाफ और चौंतीस बॉल में फिफ्टी नाइन की उनसठ रन बनाए हैं नॉट आउट रहते हुए बेंगलोर के खिलाफ। He is the leading run getter in Abu Dhabi this season with 315 runs. वाह भाई, ये कमाल है। आगे बात करते हैं डेल स्टेन की आईपीएल 2020 में क्या हाल रही। बहुत ख़राब हाल रही। तीन दशमलव तीन ओवर पहले फेंके, तैंतीस रन दिए, एक विकेट लिया, इकॉनमी नौ की थी। इसके बाद परफॉर्मेंस और ख़राब हुआ, चार ओवर में सत्तावन रन दिए, इकॉनमी रही चौदह दशमलव दो पाँच की। उसके बाद चार ओवर में तिरालीस रन दिए, थोड़ा सा नीचे आए इकॉनमी बट दस के आसपास ही रही, दस दशमलव सात पाँच की। और टूर्नामेंट में की इकॉनमी जो उनकी रही ग्यारह दशमलव पाँच छः की रही, जो कि डेल स्टेन के लिए बहुत ख़राब है। His only wicket in the season is that of Sandeep Sharma, यानी कि संदीप शर्मा को आउट करना कोई तीर तीर तुक्के का खेल नहीं है, तीर मारना नहीं है, बल्कि विकेट मिल गया होगा। अगर आप किसी बड़े खिलाड़ी का विकेट लेते तो शायद आपकी गन में जो है वो होता ताकत। I think Dale Steyn को संन्यास लेना चाहिए या फिर वापसी तगड़ी करनी चाहिए, मेहनत ज़्यादा करनी चाहिए। बात करते हैं highest score for Surya Kumar Yadav. इसमें उनका सबसे हाईएस्ट है उन्यासी रनों का, तिरालीस बॉल में नॉट आउट, जो कि उन्होंने आरसीबी के खिलाफ बनाया है। उन उनहत्तर उनहत्तर है, उन्यासी, ठीक है, यस। इसके अलावा उन्होंने इतने ही रन सैंतालीस बॉल में फिर बनाए हैं नॉट आउट, जो कि राजस्थान के खिलाफ है। फिर सैंतालीस बॉल में बहत्तर बनाए हैं राजस्थान के खिलाफ जयपुर में 2018 में।
और एक चौवन बॉल पर इकहत्तर बनाया है not out CSK के खिलाफ 2019 में चेन्नई में। यानी कि 70 से नीचे का हाईएस्ट स्कोर नहीं बनाते, वो कहते हैं मैं 70 की लाइन में मुझे डिस्टिंक्शन चाहिए। हाँ मैं इस डिस्टिंक्शन के दम पर ही इंडियन टीम में जाऊँगा, बट हो नहीं पाता, उनको इंडियन टीम में मौका मिल नहीं पाता है। चलिए बात करते हैं अब मिस मैच की। मैच में बैंगलोर ने पहले बैटिंग करी, एक बनाए, छह विकेट के नुकसान में पूरे 20 ओवर में। हाईएस्ट रन जो है मुझे वो नज़र आ रहे हैं, जो कि है चौहत्तर रन की पारी, पैंतालीस बॉलों में, दस, बारह चौवे एक चौकों की मदद से। ये है देवदत्त पडिक्कल की पारी। मुंबई ने दिए तीन रन एक्स्ट्रा। मुंबई की बॉलिंग की बात करें तो एकमात्र बॉलर चमक रहा है, चार ओवर एक मिनट चौदह रन तीन विकेट, और वह है बुम बुम बुमराह जो कर रहा है गुमराह। मैंने पावर में बैंगलोर ने बनाए चौवन रन। बात कर लेते हैं मुंबई की। मुंबई ने बनाए एक सौ छाछठ पाँच विकेट के नुकसान पे, पाँच गेंद शेष रहते हुए ये मैच उसने अपनी झोली में कर लिया पाँच विकेट से। उनकी तरफ से हाईएस्ट रन की जो पारी है वो मुझे नज़र आ रही है सेवेंटी नाइन रनों रनों की, जो कि तिरालीस बॉलों में आई, दस चौवे और तीन छक्कों की मदद से, जो कि सूर्य कुमार यादव ने बनाई। बैंगलोर ने दिया आठ रन एक्स्ट्रा। बस्ट बॉलिंग की बात करें तो दो बॉलर मुझे नज़र आ रहे हैं, मैं इन दो में से एक पकड़ूंगा, जो कि है चार ओवर कोई मेडन नहीं, नहीं तीन दशमलव एक ओवर कोई मेडन नहीं, अट्ठाईस रन दो विकेट लेने वाले मोहम्मद सिराज की। मुंबई ने बनाया मैंडेटरी पावर प्ले में पैंतालीस रन। इस तरह से खत्म होता है हमारा अड़तालीसवां मैच। बढ़ेंगे हम उनचासवें मैच की तरफ और देखेंगे क्या कुछ खास घटा उस मैच में। तो भैया जी, ये उनचासवां मैच जो कि सी एस के वर्सेस के के आर के बीच खेला गया। के के आर से मुझे एक बात नज़र आई, के के आर के मालिक शाहरुख खान ने अमेरिका की एक लीग में भी अपना पैसा लगा दिया है। अब जो मुझे मिला है इस मैच में वो मिला है बहुत बड़ा ज़्यादा वाला ज्ञान did you know के माध्यम से, एंड इसके अलावा फैक्ट्स तो मुझे भर भर के मिले हैं इस मैच में। तो चलिए पहले बात कर लेते हैं did you know की। First time since 2008 CSK spinner have picked less than 25 wickets in a season. Uh, their tally of 15 this year is the worst among uh, the eight teams. भाई इस साल तो सीएसके जैसे रैना के गम में थी, खेल ही नहीं पाई ढंग से, इतना दर्द उनको रैना का सताया। बात करते हैं Faf du Plessis is CSK top scorer this season so far with 401 runs, but it was uh, been a season of two consecutive uh, Half for the South African. 282 of those 401 runs came in the first five innings uh, when he was managed uh, just 119 in the seven innings since. जी हाँ जी, शुरुआत में फैब ने बहुत अच्छा खेला। ये 401 रन अच्छा स्कोर है, बट वही बात है कि दो हाफ़ में आए हैं। जो पहला हाफ़ था उनका बहुत शानदार था, जिसमें हमने बताया कि उन्होंने 282 रन बनाए और उसके बाद की जो सात इनिंग्स हैं उसमें 119 रन बनाए। तो ये कहीं ना कहीं फाफ कंसिस्टेंस नहीं थे, बट हाँ इस टी ट्वेंटी सीरीज़ को जहाँ मैंने देखा उसमें मुझे ऐसा लगा कि नहीं, फाफ में दम है और उन्होंने अच्छा भी करके दिखाया इंग्लैंड के खिलाफ सीरीज़ में। एक मैच में तो ऑलरेडी अच्छा किया ही है। चलिए बात करते हैं आगे, तो वो ये है M S Dhoni is yet to hit is boundary of Sunil Narine in the IPL. Oh my God, यानी कि महेंद्र सिंह धोनी सुनील नारायण की बॉल पे चौका ही नहीं मार पाते हैं, तो क्या होगा बताइए। फिर बात करते हैं K K R have lost the most wicket 84 and have the lowest run rate adding all the sides 7.80. CSK is the only uh, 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 other uh, team to score a less than 8 run per over this season is 7.89. T twenty में अगर आप सात या छः की रन रेट से रन बना रहे हैं तो वो आपको कहीं भी फ़ायदा नहीं देगा, क्योंकि टी ट्वेंटी एक एक्सप्लोटिव गेम है और एक्सप्लोजन तो सी एस के ने किया ही नहीं, टेस्ट मैच की तरीके से इस सीज़न को खेला है। चलिए बात करते हैं Deepak Chahar in power play last five last three innings. तीस रन देकर के कोई विकेट नहीं, तीन ओवर मुंबई के खिलाफ, तीन दो ओवर फेंकने को मिले, सत्रह रन देकर कोई विकेट नहीं आरसीबी के खिलाफ, और दो ही ओवर फेंकने को मिले, बीस ओवर में कोई विकेट नहीं के के आर के खिलाफ। इससे ये बात समझ में आती है कि दीपक चहर पर कॉन्फिडेंस नहीं दिखाया कप्तान ने और उनको पूरे ओवर ही नहीं फेंकने को दिए गए, जो कहीं ना कहीं थोड़ा सा दुखद है। अगर हो सकता था खिलाड़ी अगर एक्सप्लोड करने जाए तो आखिरी के दो ओवर में उनको विकेट मिल जाए, बट ऐसा नहीं हुआ। I hope Deepak Chahar next season में अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे और कप्तान को खुश करेंगे और कप्तान उनको पूरे कोटे का चार ओवर कराएँगे। चलिए बात करते हैं Nitish Rana last four innings की। तो उन्होंने 50 हाफ सेंचुरी मारी, not out चवालीस बॉल में, शून्य रन बनाए एक बॉल में, इक्यासी रन बनाए तिरपन बॉल में और फिर शून्य रन बनाए एक बॉल पे। तो उन्होंने कहा, मैं लैम्बोर्गिनी, बुगाटी और बीएमडब्ल्यू हूँ, मैं अटक अटक के नहीं चलता हूँ, मैं अगर या तो ज़ीरो पे आउट होता हूँ या सीधे पचास पे पार जाता हूँ। तो ऐसा कुछ नीतीश राणा के साथ इस आईपीएल सीज़न में खेल हुआ है। चलिए बात करते हैं highest score for Nitish Rana in IPL. सत्तासी not out जो कि सीएसके के खिलाफ जिस मैच की हम बात कर रहे हैं उसमें किया। इससे पहले पिचासी not out था उनका आरसीबी के खिलाफ कोलकाता में 2019 में, और इसी साल उन्होंने इक्यासी हाईएस्ट बनाया दिल्ली के खिलाफ। यानी कि नीतीश राणा जी ने अपनी गाड़ी पकड़ी हुई है। एक आध तो वो स्कोर अपना हाईएस्ट कर देते हैं कि पूरे सीज़न का जो उनका जो सूखा है वो कवर हो जाए। तो ऐसा होता नहीं है, ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाती है टीमों को फिर आपके साथ कंपाइल करने में, आपको टीम में रखने में, ना रखने में, तो वो दिक्कत होती है। चलिए एक अब पावर प्ले के स्टैट्स की बात कर लेते हैं। वो है this is the second match this season where both team both side did not lose a wicket in the power play overs. ये बड़ा कमाल है। दूसरा मैच है केवल ये uh, इस सीजन का। इसके बाद बात करते हैं the others one was between C S K of Kings Eleven Punjab at the same venue and C S K chased down 179 without losing a wicket. ध्यान दी बजीहत कर दी थी या यूं कहें बखिया ही उखेड़ दी थी पंजाब की। बट अभी पंजाब की बात तो भैया दिलजीत दोसांझ आया है। चलिए ये इसमें मुद्दे की बात नहीं करनी है आपको, ये आप हम, हम और करेंगे फेसबुक ट्विटर इंस्टा पर जब मैं आपको बताऊंगा तब। आ, बात करते हैं this is also the seventh time in last eight matches K K R have failed to pick a wicket in the power play. वाह भाई, ये एक और के के आर की बहुत बड़ी उपलब्धि। ये पावर प्ले में कहते हैं आप खुल के खेलिए, आपने अपनी फील्ड अपने पीछे रखी हुई है, आप जहाँ नहीं पीछे मारिए शॉट, हम विकेट नहीं लेंगे आपका। बहुत दरिया दिल है के के आर. बात करते हैं प्लेयर्स एज 23 और below scoring five fifties for C S K in I P L. इसमें है 2008 में सुरेश रैना ने काम किया था, तीन मारी थी आ, आ, और पृथ्वी ने दो मारी थी, यानी सी एस के की तरफ से पांच ऐसी हाफ सेंचुरीज पड़ी थी जिसमें से तीन रैना के नाम और दो पृथ्वी के नाम, ये पार्थिव पटेल के नाम। 2009 में सिर्फ दो ही पड़ी, वो भी दोनों रैना ने करी। 2000 में चार पड़ी जो कि रैना ने चार के चार की। 2011 में एक हुई जो कि श्रीकांत ने की एक और 2020 में इस साल तीन हो चुके हैं, जिसमें ऋतुराज के नाम दो हैं और करण के नाम एक हैं। The the weakest the जी हाँ जी। तो इस तरीके से देखा जाए तो रैना का नाम बहुत ज़्यादा है, इसीलिए सीएसके इस बार चल नहीं पाई क्योंकि बहुत ज़्यादा रैना पे भरोसा है। चलिए बात करते हैं hitting six of the last ball to win. जी हाँ जी, आखिरी बॉल पे छक्का मार के मैच जिताने का काम किसने किया? इसमें मुझे ब्रेवो का नाम हमेशा याद रहेगा जो उन्होंने कमाल करके दिखाया था। वो इसलिए याद रहेगा क्योंकि उस समय मैं गली क्रिकेट खुद भी खेला करता था और मैंने भी अपनी आखिरी बॉल पे सिक्स मार की टीम को जिताया था। ऑल मैं बॉलर हुआ करता था, बैट्समैन नहीं था, आखिरी में उतरता कर, करा करता था और किसी को भी भरोसा नहीं होता था कि भाई ये जिता पाएगा कि नहीं। हाँ, बॉलिंग में पूरा भरोसा होता था। चलिए खैर, रोहित शर्मा ने केकेआर के खिलाफ 2009 पे ये काम किया था। उसके बाद रोहित शर्मा ने दोबारा जो है ये पुणे के खिलाफ 2011 में काम किया। अंबाती रायडू ने केकेआर के खिलाफ 2011 में काम किया। रोहित शर्मा ने दिल्ली के खिलाफ 2012 में काम किया। सौरभ तिवारी ने पुणे के खिलाफ 2012 में काम किया और वो छक्का जिसकी मैंने बात करी वो था ड्वेन ब्रावो का केकेआर के खिलाफ 2012 में। और 2012 में हम गली क्रिकेट खेला करते थे आठ से आठ साल पहले। चलिए इसके अलावा महेंद्र सिंह धोनी ने पंजाब के खिलाफ 2016 में काम किया। मिचेल सेंटनर ने काम किया 2019 में राजस्थान के खिलाफ। निकोलस पूरन ने बेंगलोर के खिलाफ इस साल और इसी साल रविंद्र जडेजा ने केकेआर के खिलाफ ये काम करके दिखा दिया। Most last ball win in IPL run chase, सबसे ज़्यादा सीएसके है, फिर छह बार, पांच बार मुंबई, चार बार राजस्थान, तीन बार किंग्स इलेवन पंजाब। बाकियों को यह मौका नहीं मिल पाया है। तो ये तो थे did you know और फैक्ट्स। चलिए बढ़ते हैं हम अपने मैच की तरफ, फिर हम अपने पचासवें मैच पर चलेंगे। आ, कोलकाता नाइट राइडर्स ने पहले बैटिंग करी, एक सौ बहत्तर बनाए पांच विकेट नुकसान पे पूरे बीस ओवर में। हाईएस्ट रन जो है वो सत्तासी हैं, जो कि है इकसठ बॉलों पे दस चौवे चार छक्कों की मदद से, आ, जो कि नीतीश राणा के खाते में आता है। दो रन यहाँ पर जो है वो एक्स्ट्रा जो है सीएसके ने दिए हैं। सीएसके की तरफ से बेस्ट बॉलिंग की बात करें तो मुझे एकमात्र बॉलर नजर आ गए हैं। चार ओवर कोई मेडल नहीं, चौंतीस रन दो विकेट और ये है लुंगी निगरी। बात करते हैं मुंबई नहीं मैंडेटरी पावर प्ले में तो इन्होंने बनाए अड़तालीस रन। चेन्नई ने बनाए 178 रन चार विकेट के नुकसान पे पूरे 20 ओवर में मैच जीता। मैच जिताने में सबसे बड़ा योगदान मैं देता हूं बहत्तर रन की पारी जो कि तिरपन बॉलों में खेली गई, आठ चौवे दो छक्कों की मदद से। और ये थी ऋतुराज गायकवाड़ की। और ये एक नए पैकेट निकला है सीएसके के लिए। नौ रन जो है वो केकेआर ने यहाँ पर खर्च कर दिए। अब केकेआर की बेस्ट बॉलिंग की बात करें तो मुझे नज़र आ रहे हैं एकमात्र नहीं, दो बॉलर नज़र आ रहे हैं। और मैं पकड़ूँगा एक जो कि है चार ओवर कॉमेडी ने बीस रन, दो विकेट। और ये है वरुण चक्रवर्ती। मैंने पापले में चेन्नई ने बनाए चवालीस रन। इस तरीके से ख़त्म होता है ये मैच। बढ़ेंगे हम अपने पचासवें मैच की तरफ़। पचासवां मैच जो है उस पर जाने से पहले मैं आपको दो खबरें बता देता हूँ। वो खबर ऐसी है कि भैया 10 तारीख से केएफसी बिग बैश शुरू हो रही है। और इसके अलावा जो है एलपीएल तो चल ही रही है, यानी कि लंका प्रीमियर लीग भी चल रही है। हम चलेंगे अपने पचासवें मैच की तरफ़, जो कि है किंग्स इलेवन पंजाब वर्सेस राजस्थान के बीच, उस पर बातचीत करेंगे। अब भैया इस मैच में हमको फैक्ट के नाम पर सिर्फ़ मिले हैं did you know तो चलिए did you know पर नज़र डालते हैं। ऐसा है कि Samson 23 in in his supporting act against Mumbai Indians over over look Nicholas Pooran is 22 as the tournament's uh, leading six hitters. Oh my God. Samson के नाम तेईस छक्के और 22 छक्के हैं निकोलस पूरन के नाम। KL Rahul three short of 200 T twenty sixes the Kings Eleven captain will also become the first batsman to the 600 run mark this season uh, should he score at least uh, five run in the game. Uh, इसके बाद बात करें Nicholas Pooran one seventy one three point point three five has the third best strike rate among batsman who faced 150 plus balls in IPL 2020. यानी कि तीसरे वो खिलाड़ी हैं निकोलस पूरन जिनकी स्ट्राइक रेट 170 के ऊपर है, डेढ़ सौ ज़्यादा गेंदें खेलने के बाद। चलिए, और कुछ नहीं है तो सीधे चलते हैं मैच की तरफ़ और देखते हैं मैच में क्या हुआ। मैच में हुआ ये कि किंग्स इलेवन पंजाब ने की पहले बैटिंग, बनाए एक सौ पिचासी चार विकेट नुकसान पे पूरे 20 ओवर में। 99 रन क्रिस गेल ने बनाए, वो नॉट आउट हुए थे, रन आउट हुए थे, ने, ने आउट हुए और तिरसठ बॉलों में छः चौवे आठ छक्कों की मदद से 11 रन एक्स्ट्रा यहाँ पर जो है वो बैंगलोर ने नहीं राजस्थान रॉयल्स ने दिए। राजस्थान की तरफ़ से बेस्ट बॉलिंग की बात करें तो दो बॉलर हैं चमकते हुए और नाम जाएगा जोफ्रा आर्चर के। चार ओवर कोई मेडन ने अट्ठाईस रन दो विकेट।
तिरपन रन जो है वो पंजाब ने मैंडेटरी पावर प्ले में बनाए। राजस्थान एक सौ छियासी तीन विकेट नुकसान पर पूरे दो ओवर यानी कि ढाई ओवर पहले ही मैच अपनी झोली में कर लिया। इसका बहुत बड़ा श्रेय किसके सर बांधे हम? बांधते हैं हम पचास रन की शानदार पारी बेन स्टोक्स की। छब्बीस बॉलों में छः चौवे दो तीन छक्कों की मदद से पंजाब ने दिए पाँच रन। एक्स्ट्रा बेस्ट बॉलिंग की बात करें तो दो बॉलर जिन्होंने एक एक विकेट अपनी झोली में किया, उसमें है चार ओवर तिरालीस रन, एक विकेट निकालने वाले मुरुगन अश्विन का नाम और यहाँ पर 66 रन बनाए राजस्थान ने मैंडेटरी पावर प्ले में और ये मैच जीत लिया और पंजाब की उम्मीदों को यहाँ से ख़त्म कर दिया। चलिए बढ़ते हैं हम अपने इक्यावनवे मैच की तरफ, जो कि है दिल्ली वर्सेस मुंबई के बीच खेला गया मैच। देखते हैं fact, did you know and then match के हालचाल। हाँ तो भैया इस मैच में did you know के नाम पर सिर्फ दो ही हैं, बट फैक्ट्स काफ़ी हैं। तो चलिए पहले did you know को देख लेते हैं। Shikhar Dhawan is the second highest run getter against Mumbai Indians with 733 runs after Suresh Raina 818 runs. Surya Kumar Yadav is 38 run away uh, from completing 400 plus run for the third consecutive time in IPL. और शायद ये जो है हमारे सेलेक्टर्स की आंखों में नहीं दिखाई देता है, इतनी ज़्यादा जो है भ्रष्टाचार यहाँ पर भी है, या कहें जोनल भ्रष्टाचार है या ऊपर लेवल का भ्रष्टाचार है। अगर आप रोहित शर्मा को नहीं खिला रहे थे तो कम से कम सूर्य कुमार यादव को तो ले जा ही सकते थे। चलिए शिखर धवन वर्सेस मुंबई, इक्कीस इनिंग खेली है, सात सौ तैंतीस रन बनाए, जो कि बता दिया पैंतालीस दशमलव आठ एक की एवरेज से स्ट्राइक रेट जो है एक सौ उनतीस दशमलव पाँच एक का है। फिर बात करते हैं लो, lowest power play score in IPL 2020। इसमें है सत्रह रन देकर चार विकेट के के आर का आरसीबी के खिलाफ। इसके बाद अलावा इस मैच, इस मैच के साथ बात हो गई है बाईस रन पे दो विकेट दिल्ली का मुंबई के खिलाफ, तेईस रन पे तेईस, तीन विकेट दिल्ली का खिलाफ पंजाब के खिलाफ, और चौबीस पे पाँच सीएसके का मुंबई के खिलाफ। यानी कि कुछ बड़ी ही खराब परफॉर्मेंसेस इस आईपीएल में देखने को मिली हैं। Most wicket for Bumrah in IPL season 21 लिए हैं उन्होंने इस साल, 14 के स्ट्राइक रेट से। पिछले साल 20 लिए, 2017 में 20 लिए थे, सत्रह दशमलव आठ की स्ट्राइक रेट से। 19 लिए थे 2019 में 19.5, 17 लिए थे 2018 में 19.1 और 15 लिए थे 2016 में 20.8। यानी विकेटों का जो उनका जो ग्राफ है वो बढ़ता जा रहा है, उनकी भूख बढ़ती जा रही है जो एक अच्छी है। पंत वर्सेस बुमराह की बात करें तो एट इनिंग में बत्तीस रन मात्र बनाए हैं, पाँच बार आउट हुए हैं, स्ट्राइक रेट सौ का है, यानी कि एक सौ छः दशमलव छः सात का, यानी कि पंत बिल्कुल पस्त हो जाते हैं बुमराह के सामने। वही बात करें Rishabh Pant last five innings की तो नौ रन बनाए, नौ बॉल में पाँच रन बनाए हैं, स्ट्राइक रेट पचपन दशमलव पाँच छः से, फिर बीस बॉल में चौदह बनाए हैं सत्तर की स्ट्राइक रेट से, तैंतीस बॉल में सत्ताईस बनाए हैं इक्यासी दशमलव बयासी के स्ट्राइक रेट से, पैंतीस बॉल में छत्तीस बनाए हैं एक सौ दो दशमलव आठ छः की स्ट्राइक रेट से, और चौबीस बॉल में इक्कीस बनाए सत्तासी बॉल सत्तासी दशमलव पाँच शून्य की स्ट्राइक रेट से। यानी कि थर्टीज पर ऋषभ पंत ने कहा है कि ना, मैं ना जाऊँगा तीस पर, मुझे बीस में ही रहने दो, मेरी उम्र के हिसाब से मैं आगे जाऊँगा। खैर छोड़िए। आप पेसर इन पावर प्ले की बात करें, मुंबई ने 22 विकेट निकाले हैं, एवरेज जो है वो 20 की रही है, स्ट्राइक रेट सत्रह दशमलव पाँच की रही है। वहीं दिल्ली ने मात्र आठ विकेट निकाले हैं और एवरेज जो है उनकी है छप्पन की, बहुत ज़्यादा है, छप्पन दशमलव सात पाँच। वहीं स्ट्राइक रेट भी बहुत ज़्यादा है, तिरालीस दशमलव पाँच। ये तो कहीं भी मैच नज़र आता ही नहीं है। इसके बाद बात करें first win in six IPL games for Mumbai in Dubai, lost by सात विकेट से आरसीबी से हारे 2014 में, लॉस्ट बाय सात विकेट से हारे सीएसके से 2014 में, लॉस्ट बाय पंद्रह रन से हारे सनराइजर्स से 2014 में, last super over versus RCB 2020, lost super over से, सुपर ओवर से ही हारे पंजाब से इस साल, और अब कहीं जाकर के इनको एक जीत नसीब हुई, वो भी नौ विकेट से दिल्ली के खिलाफ। चलिए जी, बहुत अच्छी बात है। बढ़ते हैं फटाफट से इस मैच की तरफ, फिर हम चलेंगे अपने बावनवें मैच की तरफ। हुआ ये कि दिल्ली ने पहले बैटिंग करी, बैटिंग क्या की, उन्होंने कहा कि भैया आया राम गया राम, 110 मात्र बनाए, नौ विकेट, भैया एक विकेट क्यों छोड़ दिया था, वो भी दे देते। इनकी तरफ से हाईएस्ट रन जो है वो है मात्र 25, श्रेयस अय्यर के बल्ले से निकले, आ, वो भी आए 29 बॉल में एक चौवे एक छक्कों की मदद से। पाँच रन जो है मुंबई ने एक्स्ट्रा खर्च किए। बेस्ट बॉलिंग की बात करें, दो बॉलर मुझे नजर आ रहे हैं, आ, मैं पकड़ूंगा चार ओवर कोई मेडन सत्रह रन तीन विकेट जसप्रीत बुमराह। हाँ, बोल्ट ने जरूर है शुरुआत अच्छी की थी और बोल्ट ने जो है नट बोल्ट ढीले कर दिए थे दिल्ली के, तभी कुछ ऐसा खेल हो गया था। मैंडेटरी पावर प्ले में मात्र बत्तीस रन ने बाईस रन बना पाया दिल्ली। मुंबई ने चौदह दशमलव दो ओवर में एक विकेट खोते हुए 111 बना लिए, यानी कि कई सारे एक एक, इसमें कितने एक थे, एक दो तीन चार पाँच एक थे। हाईएस्ट रन की बात करें तो वो मुझे नजर आ रहे हैं बहत्तर रन की पारी, जो कि है ईशान किशन के नाम, और उन्होंने बनाई सैंतालीस बॉलों में। आ, इन्होंने मारे छः चौवे तीन छक्के, एक रन एक्स्ट्रा इसमें भी दान दे दिया। अगर आप जीत का एक रन हमसे ले जाएं दिल्ली ने कहा। दिल्ली की तरफ़ से बेस्ट बॉलिंग में सिर्फ़ एकमात्र विकेट निकालने वाले बॉलर हैं, दो दशमलव दो ओवर कोई मिले नहीं, पच्चीस रन, एक विकेट, और ये है नॉटजे। भैया इस बार रबाडा ने कबाड़ा नहीं मतलब कबाड़ा नहीं मचा पाए। हाँ किफ़ायती बॉलिंग में नहीं कर पाए वो इस बार जो है थोड़ा ज़्यादा ही पिट गए। मुंबई ने बनाया मैंडेटरी पावर प्ले में छत्तीस रन, मैच जिस तरीके से जीत लिया। चलिए बढ़ते हैं हम अपने बावनवे मैच की तरफ़, जो कि था बैंगलोर वर्सेस सनराइजर्स हैदराबाद के बीच हुआ मैच। पिछले मैच पर केकेआर की निगाहें थी, बट दिल्ली ने हार के केकेआर का ही कबाड़ा कर दिया। और जो इस मैच की बात करेंगे, इसमें भी वो टीम हार के भी प्लेऑफ्स में पहुँच गई, उसकी बात करेंगे। तो चलिए चलते हैं अपने बावनवें मैच की तरफ़। तो भैया did you know भी मिले हैं, फैक्ट भी मिले हैं, तो चलिए चलते हैं इस मैच की तरफ़ और जानते हैं क्या कुछ था हमारे पास। Sunrisers are the best side in the power play this season. They have the highest scoring rate आठ दशमलव दो चार and have lost the least wicket nine in this phase. Oh my god. Uh, Warner himself has uh, uh, cha- uh, changed his uh, method in the first six overs after striking at a rate of 105.5 in in the first nine innings. He he is hit 85 of 44 in the last two games. Mm. इसके बाद बात करते हैं तो ये है कि Sandeep Sharma has picked 21 wickets in 13 matches against RCB. He has dismissed Kohli six times and de Villiers twice. Sandeep Sharma ji Bangalore पर पड़ते हैं बहुत ज़्यादा भारी। बात करते हैं विराट कोहली वर्सेस संदीप शर्मा की, तो हम बात कर ही चुके हैं, थोड़ी सी कर लेते हैं और 11 इनिंग्स खेली हैं, मात्र छाछठ रन बनाए हैं और यानी कि हर मैच में 11 रन बनाए हैं, छः बार आउट हुए हैं। स्ट्राइक रेट एक सौ तिरालीस दशमलव चार आठ की है। स्ट्राइक रेट तो ठीक है, बट ये स्ट्राइक रेट पर थोड़ी देर के लिए रहती है, उसके बाद वो खुद ही पवेलियन चले जाते हैं अपनी स्ट्राइक रेट लेकर। विराट कोहली वर्सेस सनराइजर्स की बात करें, चौदह इनिंग खेली है, पाँच सौ अट्ठारह रन बनाए हैं, तिरालीस दशमलव एक सात की एवरेज से स्ट्राइक रेट एक सौ इकतालीस दशमलव एक चार की से और हाईएस्ट है तिरानवे not out. सब कुछ बढ़िया है, बट कभी कभी विराट कोहली सनराइजर्स के कुछ बॉलर्स को भेद नहीं पाते हैं, खासकर संदीप शर्मा को। एबी डिविलियर्स का सनराइजर्स के खिलाफ हाल कुछ ऐसा है, तेरह इनिंग्स के लिए चार सौ चालीस रन बनाए हैं, छत्तीस की एवरेज है, जो कि डिविलियर्स के हिसाब से जरा भी अच्छी नहीं है।
और स्ट्राइक रेट है 167.30 का, जो कि ठीक है, और हाईएस्ट स्कोर एक बार फिर डिसअपॉइंट करता है 89 रन नॉट आउट. बात करें अगर wicket lost in power play in first inning in Sharjah तो पहले आठ मैच में नौ विकेट गिरे हैं और लास्ट के थ्री मैचेस में दस विकेट गिरे हैं, यानी कि विकेट तो गिरे हैं। बट जो विकेट गिरने का सिलसिला है वो कुछ ज़्यादा ही हो गया आखिरी के तीन मैचेस में। Rashid Khan in middle overs this IPL, तिरालीस ओवर उन्होंने फेंके हैं, सोलह विकेट निकाले हैं, सोलह ही दशमलव एक की स्ट्राइक रेट से, और इकॉनमी जो रही वो चार दशमलव आठ है, यानी कि अंडर फाइव, जो कि टी ट्वेंटी में एक सोना है, सोना, क्योंकि बहुत बखड़ी बखिया उखेड़ी जाती है बॉलर्स की आईपीएल या टी ट्वेंटी के अंदर। बात करते हैं डेविड वार्नर की स्ट्राइक रेट की इन पावर प्ले इस आईपीएल के अंदर। पहले नौ मैचेस में एक सौ पाँच दशमलव चार सात की थी, पंद्रह चौके जिसमें शामिल थे और दो छक्के शामिल थे। लास्ट के दो मैचेस में उनकी स्ट्राइक रेट एक सौ तिरानवे की हो गई और इसमें नौ चौके हो गए और चार छक्के हो गए, यानी कि वार्नर जो हैं वो थोड़े से जहाँ जहाँ प्लेऑफ्स पास नज़दीक आता जाता है वो थोड़ा अपनी गियर बढ़ाते हैं शिफ्ट में। चलिए आगे बात करते हैं last four matches and qualification simulation. इसमें था no dead rubbers this season, okay. इसके अलावा Delhi and RCB a virtual qualifier for a spot in qualifier one, loser may go through if other results came their way. Two teams will qualify uh, with 14 points, uh, has happened only once previously in 2010, यानी कि 14 पॉइंट के साथ अगर कोई टीम क्वालिफाई की है तो इससे पहले सिर्फ एक बार ऐसा हुआ है, वो 2010 में। Sunrisers the only side outside top three that have faith in their hands, but Mumbai on Tuesday and qualify. बात करें Kings Eleven Punjab, Rajasthan and KKR may get eliminated off even if they win. भाई वो तो सीधी सी बात है, बाहर वो ऑलरेडी हो गए थे। तो ये तो थे कुछ हमारे पास did you knows facts and सब कुछ। चलिए मैच की तरफ बढ़ते हैं सीधे से। बैंगलोर ने करी पहले बैटिंग, मात्र 120 रन, यानी कि कहीं भी कंपटीशन में टिकते नहीं हैं, और वो भी जब आप बहुत करीब हो, एलिमिनेटर्स, क्वालिफायर जो भी कहो उसके सात विकेट के नुकसान पे पूरे 20 ओवर में इन्होंने बनाए, और इसमें हाईएस्ट रन जो हैं वो दिए 32 रन का सहयोग फिलिप्स ने, और इन्होंने बनाए 31 बॉल में चार चौकों की मदद से।
ग्यारह रन यहाँ पर सनराइजर्स ने एक्स्ट्रा खर्च किए। सनराइजर्स की बेस्ट बॉलिंग की बात करें, मुझे दो बॉलर नज़र आ रहे हैं। मैं बेस्ट पिक पिक करूँगा चार ओवर बी कोई मीटर नहीं, बीस रन, दो विकेट संदीप शर्मा के नाम। बैंगलोर ने बनाए मैंने पावर प्ले में मात्र तीस रन। बैंगलोर, नहीं, सनराइजर्स ने 121 बना लिए, पाँच विकेट के नुकसान पर चौदह दशमलव एक ओवर में। इनकी तरफ़ से हाईएस्ट रन जो है वो है थर्टी नाइन रन की पारी है, जो कि पृथ्वी शॉ के नाम विद्यमान शाह के नाम है। बत्तीस बॉलों में चार चौके और एक छक्कों की मदद से छः रन बैंगलोर ने एक्स्ट्रा खर्च कर दिए। छः और बेस्ट बॉलिंग की बात करें, तीन दशमलव एक ओवर, उन्नीस रन, दो विकेट। और ये थे युजवेंद्र चहल और फिफ्टी एट रन बनाए यहाँ पर सनराइजर्स ने मैंडरी पावर प्ले में। इस तरीके से बैंगलोर हार तो गया मैच, बट क्वालिफाई कर गया। ये कमाल की बात इस मैच की थी। चलिए बढ़ेंगे हम अपने तिरपनवे मैच की तरफ़, उसमें देखते हैं क्या कुछ हुआ, क्या कुछ घटा और फिर बढ़ेंगे आगे। भाई इसमें बड़ा बढ़ा के दिखाया गया है, did you know. अब पहले बात करें अगर इस मैच की, तो ये वो मैच था जिसमें अगर पंजाब जीत भी जाए तो उसको कोई फ़ायदा होने वाला नहीं था। एंड सेकंड, चेन्नई अगर इसमें जीत जाती तो भी उसको फ़ायदा नहीं था। फ़ायदा बस इतना सा था कि वो कम से कम अपनी विदाई जीत से कर सकता था। इवन बड़ा ही आश्चर्य हुआ कि फाइनली ताहिर को खिलाना ही पड़ा सीएसके को। और मैंने एक वीडियो देखा था जहां ताहिर एक यंगस्टर्स को सिखा रहे थे, बॉलिंग की गुर दे रहे थे, और सबसे अच्छी बात मैंने ये देखी ताहिर पूरी हिंदी में बात कर रहे थे। ये देखकर बड़ा अच्छा लगा। चलिए बात करते हैं सबसे पहले did you know कि this has been M S Dhoni's worst session season with the bat. Fewest run, only 200 run उन्होंने बनाए हैं। लोएस्ट एवरेज जो कि 25 का रहा। सेकंड लोएस्ट स्ट्राइक रेट 116 की थी, only marginally better than his 106 for R Rajasthan नहीं Rising Pune Super Giants in 2017 and fewest sixes सात and no man of the match awards also happened, जो कि 2015 में भी हुआ था। यानी कि महेंद्र सिंह धोनी नहीं कुछ कमाल कर पाए। KL Rahul has scored at a strike rate of 123.56 in the power play and 122.33 in the uh, middle overs. Uh, thought his uh, death over strike rate is 188.67.
It is helped by the fact that he scored at three at 310.00 in uh, that phase against RCB. His death over strike rate other games is uh, lowly 117.50. यानी कि राहुल ने परफॉर्मेंस तो अच्छा किया बट कुछ ज़्यादा ही एफर्ट लगा दिया बैंगलोर के खिलाफ। शायद कोहली को ही दिखाना चाहते सर देखिए देखिए मुझे टीम में लीजिए। मौका भी मिला है। जी हाँ जी मौका भी मिला है। चलिए आगे बात करते हैं। This is Ravindra Jadeja's best IPL season भाई महेंद्र सिंह धोनी नहीं चले तो क्या हुआ? कोई ना कोई तो सीएसके का चलेगा। With the bat among Indian players only Hardik Pandya has a better strike rate than Jadeja consistently. It has also been Jadeja's worst season season with the ball uh, with just two wicket to his name. ये बात बिल्कुल सही कि जडेजा लगता है बॉलिंग से ज़्यादा बैटिंग पर ध्यान देने लग गए और इसका असर ना केवल आईपीएल पे बल्कि इंटरनेशनल मैचेस में भी देखने को मिलता है। C S K have a thirteen nine head in head जो head to head encounter against Kings Eleven Punjab, यानी कि तेरह नौ से पलड़ा भारी है। चलिए बढ़ते हैं आगे और आगे है ऐसा कि के एल राहुल वर्सेस दीपक चहर का प्रदर्शन चौवन बॉल खेली है, सतहत्तर रन बनाए हैं, आउट नहीं हुए हैं, स्ट्राइक रेट एक सौ चालीस दशमलव सात चार है। Only de Kock 83 run has score more run of Chahar in this on the IPL, यानी कि कहीं ना कहीं राहुल और डीकॉक चहर को पर कहर बनकर बरसते हैं। अब बात करते हैं most runs in an IPL season for Punjab. 663 KL Rahul का इस साल नाम हो गया है। इससे पहले 659 था केएल राहुल का ही 2018 में, 616 था शॉन मार्श का 2008 में, पाँच सौ तिरानवे था केएल राहुल का फिर से 2019 में और पाँच सौ बावन था ग्लेन मैक्सवेल का 2014 में। फिर तो भैया ग्लेन मैक्सवेल ने कहा हम इंडिया ऑस्ट्रेलिया सीरीज में ही खेलेंगे, आईपीएल में खेल के हम नहीं दिखाएंगे, हम तो नहीं मदद करेंगे भाई पंजाब की। Chris Gayle versus Imran Tahir की अगर बात करें, 16 बॉल खेली हैं, 39 रन बनाए हैं, तीन चौके हैं, इसके अलावा चार छक्के हैं, आउट एक भी बार नहीं हुए हैं और स्ट्राइक रेट है दो सौ तिरालीस दशमलव सात पाँच की, यानी कि कहीं ना कहीं गेल ताहिर का जो है तस, तसरीफ जो है वो बिगाड़ देते हैं। बॉलिंग की हाँ। Most inning between 250 plus score in IPL 49 Yusuf Pathan 2010 और 2013 तीन साल लग गए भाई। और उनचास इनिंग ऐसी थी जब 50 से ज़्यादा रन ही नहीं बना पाए। आ, आ, दो इनिंग्स के बीच में। फिर आता है नाम दीपक हुड्डा का, अड़तालीस 2015 से इस साल। भाई, क्यों मौका देते हो पर? हुड्डा जी को हुड्डा दिखा के भगाओ। फिर है ड्वेन ब्रावो, चौवालीस 2009 से 15 यानी कि ये कुछ खिलाड़ी हैं जिनको 50 बनाने में भी लाले पड़ जाते हैं। फिर बात करते हैं फैफ डुप्लेसिस की लास्ट सेवन इनिंग्स की, वो भी सिर्फ़ केवल पंजाब के खिलाफ। पचपन, सिक्सटी सेवन, चौदह, चौवन, छियानवे, सत्तासी, not out, अड़तालीस। यानी कि पंजाब के खिलाफ तो फाफ डुप्लेसिस चलते हैं। चलिए बढ़ते हैं हम इसके मैच की तरफ़, देखते हैं मैच में क्या कुछ हाल हुआ। पंजाब ने बनाए एक सौ तिरपन, छह विकेट के नुकसान पे पूरे बीस ओवर में। इनकी तरफ़ से हाईएस्ट रन जो है वो बासठ रन की पारी है दीपक हुड्डा की, जो कि आई तीस बॉलों में तीन चौवे चार छक्कों की मदद से। चेन्नई ने दिए दो रन एक्स्ट्रा मात्र, बहुत किफ़ायती बॉलिंग। बॉलिंग की बात करें तो बॉलिंग में चार ओवर थर्टी नाइन रन तीन विकेट निकाले लुंगी निगरी ने। मैंडेटरी पावर प्ले में बनाए तिरपन रन। बात करते हैं चेन्नई की, तो चेन्नई ने एक सौ चौवन बनाए, एक ही विकेट खोया और अठारह दशमलव पाँच ओवर यानी कि तकरीबन बारह तेरह बॉल मैच से पहले ही जीत लिया मैच। कहा चलिए आप भी हमारे साथ घर चलिए, आपको भी हम प्लेऑफ में तो आप वैसे नहीं जा रहे थे, हमारे साथ ही चल लीजिए, वो भी हार के गम के साथ। मेंड बेस्ट बैटिंग की अगर बात करें तो वो नज़र आती है ऋतुराज गायकवाड़ की। ओपनिंग करवा दी इनसे, बासठ रन बना दिए इन्होंने उनचास बॉल में छः चौवे एक छक्कों की मदद से। चौदह रन एक्स्ट्रा दे दिए पंजाब ने। कहा सर जा तो रहे हैं, कुछ आपको गिफ्ट देते हुए जाएं। बॉलिंग की बात करें तो एकमात्र विकेट निकाला था इकतीस रन देख करके तीन ओवर में, और ये था क्रिस जॉर्डन के नाम। इनको खिलाने में थोड़ी देर भी करी है पंजाब ने, इनको शुरू से खिलाना चाहिए था। बहुत अच्छे बॉलर हैं, इंग्लैंड की तरफ से भी अच्छा खेलते हैं, टी ट्वेंटी में भी अच्छा करते हैं, इनको खिलाना चाहिए था। जैसे कि गेल को इन्होंने बीच में उतारा, गेल को भी आप स्टार्टिंग से खिला सकते थे तो शायद आप प्लेऑफ तो एटलीस्ट खेल रहे होते। सत्तावन रन जो है वो चेन्नई ने मैंडेटरी पावर प्ले में बनाए और अपनी विदाई जो है वो जीत के साथ करी इस आईपीएल सीजन की। चलिए बढ़ते हैं हम अपने चौवनवें मैच की तरफ, देखते हैं उसमें क्या कुछ हुआ।
ये वो मैच था जिसमें खिलाड़ियों को खेल से ज़्यादा मैथ पर ध्यान देना था। भैया, क्योंकि गणित ही इतनी कठिन थी। दो दो बार तो मेरे हाथ सिनेरियो लगा है कि एक्चुअल में होने क्या वाला था इस मैच में, जो कि था के के आर वर्सेस राजस्थान के बीच मैच। और दो तो ये दोनों टीमें बाहर ही थी एक तरीके से, बट फिर भी जिस टीम के गणित में मार्क्स अच्छे आते हैं वो टीम शायद आगे पहुँच जाती, मगर ऐसा हुआ नहीं दोनों ही टीमों के साथ। चलिए बात करते हैं नीतीश राणा की लास्ट फाइव इनिंग्स की। एक बॉल पे शून्य आरसीबी के खिलाफ, इक्यासी बनाए तिरपन बॉल में दिल्ली के खिलाफ, फिर शून्य बनाए एक बॉल पे पंजाब के खिलाफ, इकसठ बॉल में सत्तासी बनाए सीएस के खिलाफ, फिर एक बनाए शून्य बनाए एक बॉल में राजस्थान। मैंने आपको पहले कहा ये नीतीश राणा जो है ये वैसे हैं कि भैया हम लैम्बोर्गिनी बुगाटी से नीचे बातें नहीं करते हैं भाई, हम या तो जीरो पे रहते हैं या हमारी गाड़ी सीधे पचास के पार जाती है। तो ऐसा कुछ खास जो है इनके साथ रहा इस सीज़न में भी, बाकी सीज़न में भी क्या पता इनकी गाड़ी ऐसी ही चलती हो। भाई पैसा इंसान को जब दिखता है तो वो फिर कहाँ मारुति सुजुकी और ये फलाना दिमागा देखता है। चलिए आगे बात करते हैं Jofra Archer in over one this over, यानी पहले ओवर में उन्होंने क्या किया। ऐसे दस ओवर उन्होंने डाले, पाँच विकेट निकाले और इकोनॉमी रही तीन दशमलव तीन शून्य की। Only Trent Boult five has taken as many wicket in the first over this IPL. Oh my God. जी हाँ जी, ट्रेंट बोल्ट और रबाडा का तो जलवा ही रहा। अब बात करते हैं best and worst economy rate in power play this IPL, five plus over bowled, जिन पाँच से ज़्यादा ओवर में जो इकॉनमी रही है जोफ्रा आर्चर की सबसे बढ़िया चार दशमलव तीन पाँच की, और सबसे ख़राब रही है वरुण एरॉन की ग्यारह दशमलव चार तीन की। भाई जोफ्रा आर्चर फिर जोफ्रा आर्चर हैं। चलिए पहला सिनेरियो आपको बताते हैं जो कि पहली इनिंग ख़त्म होने के बाद का था। लूजर is knocked out, ठीक है। To go past Delhi as net net run rate K K R should win by seventy five runs, Rajasthan should win by 14.1 overs. ये सिनेरियो था। To go past RCB net run rate KKR should win by तिहत्तर run and Rajasthan should by 13.4 overs, जो कि हुआ नहीं। चलिए बढ़ते हैं एक और नेक्स्ट सिनेरियो की, जो कि टाइम आउट के बाद बना था, जिसमें जो लूजर था वो फिर बाहर होने वाला था। To go past Delhi third in the Point table K K R should win by पिचहत्तर run Rajasthan should by fourteen point one ये वही सिनेरियो है, इसमें कुछ चेंज नहीं हुआ है। To go past RCB second in the spots net run rate K K R should win by seventy nine run and K K R win by thirteen दशमलव चौदह। यानी कि सिनेरियो दोनों ही जगह सेम थे, कहीं कोई अंतर नहीं था तो एक ही सिनेरियो की हम बात करेंगे। तो इस तरीके से फैक्ट वैक्ट ख़त्म होते हैं। चलिए बता देते हैं फाइनली क्या किस्मत ने साथ दिया। तो कोलकाता ने बनाए एक सौ इक्यानवे रन, सात विकेट के नुकसान में बीस ओवर में पूरी कोशिश करी कि हम रनों के मामले में हमारी मैथ अच्छी है, हम जीत जाएँगे। ऐसा हुआ कि नहीं हुआ, <laughs> ये बताते हैं। फ़िलहाल बेस्ट बैटिंग की बात करें तो उसमें पूरा सहयोग दिया कप्तान मॉर्गन ने भी। कहा, मैं लीड फ्रंट करूँगा और मैं कोशिश करूँगा कि मेरेकल हो जाए, हम पहुँच ही जाएँ। 68 बनाए उन्होंने 35 बॉलों में पाँच चौवे और छः छक्कों की मदद से। बहुत बढ़िया। सात रन एक्स्ट्रा दान में भी मिले कोलकाता को इसमें जो कि उनको दिए राजस्थान ने। बेस्ट बेस्ट बॉलिंग की बात करें राजस्थान की तरफ़ से तो वो आई चार ओवर पच्चीस रन, तीन विकेट और वो थी राहुल तेवतिया की। ये तो कमाल ही थे इस बार। मैंने पावर प्ले में बनाए पचपन रन। अब बात करते हैं राजस्थान की। राजस्थान ने बनाए 131 रन 20 ओवर में। भाई, इन्होंने कहा हम जाएँगे तो तुमको लेके जाएँगे, भले हम मुश्किल से तुम्हें जीत हारें, बट तुमको लेके जाएँगे। तो इनकी तरफ़ से बेस्ट बैटिंग की अगर मैं बात करूँ तो काफ़ी थर्टीज़ और ट्वेंटीज़ में स्कोर बने हैं। बेस्ट जो है वो जोस बटलर के नाम है, पैंतीस बनाए इन्होंने बत्तीस, बाईस बॉल में चार चौके और एक छक्कों की मदद से। पाँच रन जो है वो एक्स्ट्रा यहाँ पर कोलकाता ने खर्च किए। बेस्ट बॉलिंग की बात करें, चार ओवर चौंतीस रन, चार विकेट पैट कमिंस। बहुत ज़्यादा मेहनत कर ली के ने, बट वही है ना, के ने कहा ना लेके तो हम तुमको जाएँगे। और मैंडेट पावर प्ले में बनाए इकतालीस रन यहाँ पर राजस्थान ने। और इस तरीके से ये मैच तो जीत लिया साठ रनों से, बट अपने आप को प्ले ऑफ़ की रेस में पहुँचा नहीं पाई टीम के के आर. तो चलिए एक आखिरी मैच पर नज़र डालते हैं और फिर वाइंड अप करते हैं इस शो का। आप सोच रहे होंगे यार इस बार भी फाइनल नहीं आ पाएगा, चलिए अगली बार तो फाइनली आ ही जाएगा फाइनल। आ, मेरे दिमाग में अभी भी एक बात आई, मुझे ऐसा लगता है ये बात बहुत पहले आ जानी चाहिए थी बट बहुत बाद में आई और वो ये कि माइंड गेम्स ऑस्ट्रेलियन टीम खेलती है। और अगर आप देखें तो दो बड़े खिलाड़ियों ने बहुत अच्छा माइंड गेम का इस्तेमाल किया, एक ग्लेन मैक्सवेल और एक एरन फिंच। ग्लेन मैक्सवेल ने पूरे आईपीएल सीजन में स्कोर नहीं बनाया और ये बात डाल दी इंडियंस के दिमाग में कि भाई ये तो या तो टीम में होगा नहीं और होगा तो हम इसे बड़ी आसानी से आउट कर सकते हैं, ये रन नहीं बनाने वाला। वही खेल एरन फिंच ने भी किया। वो टीम के कप्तान थे और विराट कोहली के अंडर खेल रहे थे, तो उन्होंने भी यही धोखा दिया। भाई अब ऑस्ट्रेलियन से अगर आप दिमाग से नहीं खेलेंगे तो फिर क्या होगा। और वो हाल हमने ऑस्ट्रेलिया के साथ ओडीआई सीरीज में तो एटलीस्ट देख ही लिया। चलिए बात करते हैं did you know की, जो कि ये मैच था आरसीबी वर्सेस दिल्ली के बीच। Since 2019 Delhi Capital have won all the matches against RCB. वाह भाई वाह, ये तो बहुत ही सुखद समाचार दिल्ली वालों के लिए, बट जो बेचारे बैंगलोर के फैंस हैं वो तो फिर बस रो ही रहे होंगे। Delhi have lost a wicket in the opening over in eight of their thirteen matches. Interestingly, the only side that hasn't, hasn't picked a wicket in their first over of bowling this season is RCB. वाह भाई वाह, ये भी एक कमाल का फैक्ट है आप लोगों के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। विराट कोहली वर्सेस रबाडा की टक्कर टी ट्वेंटी में कैसी रही है? सात इनिंग खेली है, पच्चीस रन बनाए हैं, तीन बार आउट हुए हैं। स्ट्राइक रेट जो है वो छियानवे दशमलव एक पाँच का है, यानी कि विराट कोहली रबाडा के सामने उनका कबाड़ा निकल जाता है। विराट कोहली वर्सेस रवि अश्विन की बात कर लें, अठारह इनिंग खेली है, एक सौ सत्तावन रन बनाए हैं, डिसमिस नहीं हुए हैं, स्ट्राइक रेट एक सौ इकतीस दशमलव नौ तीन, यानी कि अश्विन को अच्छे से खेल लेते हैं। भाई अपना अपना भाई बंधु है भारतीय तो खेल ही लेंगे। चलिए खैर, एबी डिविलियर्स का आईपीएल 2020 में क्या रहा? एक से पंद्रह ओवर के बीच 142 रन बनाए, स्ट्राइक रेट 114 की थी, जिसमें तेरह चौके शामिल थे और तीन छक्के। ये अपोजिट होना चाहिए था यार। चलिए खैर, 16 से 20 ओवर के बीच 221 रन बनाए हैं, स्ट्राइक रेट दस जस्ट डबल हो जाती है 228 की, जिसमें हो जाते हैं 14 चौके और छक्के भी बढ़िया हो जाते हैं 18, यानी कि डेथ ओवर में डिविलियर्स जो है वो डेडली हो जाते हैं। बिल्कुल जी। आगे बात करते हैं most 50 plus score in debut season by uncapped Indian player. इसमें पांच के साथ देवदत्त पडिक्कल ने पडिक्कल ने इस साल बैंगलोर के लिए कर दिखाया। इससे पहले शिखर धवन ने किया था चार बार 2008 में दिल्ली की तरफ से, और श्रेयस अय्यर ने चार बार किया था 2015 में दिल्ली की तरफ से। दिल्ली दिल्ली दिल्ली। चलिए आगे बढ़ते हैं। अ, ये है RCB in over 16 to 20 in last three games. Chennai के खिलाफ 101 रन बनाए, दो विकेट थे और इस उनका स्कोर पहुंचा जाके 145 पर 6। अ, यानी कि चवालीस रन पे चार विकेट खोए। बहुत खराब प्रदर्शन। मुंबई के खिलाफ एक सौ उनतीस पे दो थे और एक सौ चौंसठ पर छः हो गए। यहाँ पर भी विकेट इन्होंने चार गवा दिए और मात्र पैंतीस रन बनाए। फिर सनराइजर्स की बात करें तो यहाँ तिरानवे पे चार था, जो कि स्कोर पहुंचा 120 पे सात, यहाँ पर 27 पे तीन। यानी कि आखिरी के तीन ओवर में बेंगलोर को लड़ के जाता है, ओवर कॉन्फिडेंस हो जाते हैं कि नहीं हम तो बना ही लेंगे, हम तो जीत ही जाएंगे। चलिए आरसीबी इन ओवर्स ये बात हमने कर ली आप लोगों के सामने। बढ़ते हैं आगे। रबाडा इन ओवर्स 16 से 20 आईपीएल में 15 विकेट निकाले हैं। इकॉनमी जो है वो आठ दशमलव आठ सात चार की है और स्ट्राइक रेट जो है सात दशमलव पाँच की है। इकॉनमी फ़र्क नहीं पड़ता है क्योंकि रबाडा ने विकेट काफ़ी लिए हैं, यानी वो रन दे रहे हैं मगर विकेट भी निकाल रहे हैं। सिनेरियो क्या था इस मैच में ये देख लीजिए। दिल्ली वो need to score at least 134 run पहुंचने के लिए run if they lose today to keep their net run rate ahead of K K R. मतलब 134 बनाने थे दिल्ली को, भले वो मैच जीते ना हारे उससे फ़र्क नहीं पड़ने वाला था। RCB would need Delhi to bat at least 17.3 over if they lose today to keep their net run ahead of K K R. यानी कि बैंगलोर अगर हार भी जाता है तो उसको सत्रह दशमलव तीन ओवर तक दिल्ली को बैटिंग खिलानी होगी। मतलब मतलब आउट मत होना, बस इतना समझ लो। इसके बाद अगर बात करें शॉ की लास्ट सिक्स इनिंग की, तीन बॉल में चार रन मुंबई के खिलाफ, एक बॉल में शून्य रन राजस्थान के खिलाफ, दो बॉल में शून्य रन सीएसके के खिलाफ, एक बॉल में सात रन पंजाब, ग्यारह बॉल में सात रन पंजाब के खिलाफ, एक बॉल में दस रन मुंबई के खिलाफ और छः बॉल में नौ रन आरसीबी के खिलाफ। यानी कि इन्होंने कहा मैं ट्वेंटीज़ पे तो नहीं जाऊंगा, मैं ऐसे ही चलूँगा। बात कर लेते हैं चहल की आईपीएल 2020 में उन्होंने 20 विकेट निकाले हैं और इकॉनमी जो है उनकी रही है सत्रह दशमलव छः शून्य की। The only match he went wicket less उनतीस पर ज़ीरो, जो कि तीसरा मैच था दिल्ली के खिलाफ। यानी कि चहल ने पहल तो करी है विकेट्स के इस सीजन में, बट इंडिया की तरफ से जो खेल रहे हैं थोड़ा सा डगमगा रहे हैं। रहाणे वर्सेस चहल की बात करें तो सिक्स इनिंग्स हुई हैं, मात्र 24 रन बनाए हैं, तीन बार आउट भी हुए हैं और स्ट्राइक रेट होती है बानवे दशमलव तीन एक की। यानी कि चहल को जो है अश रहाणे बिल्कुल भी चहलकदमी करके रन नहीं बना पाते हैं। बात करते हैं if DC scores 153, RCB need to stretch match 200 नहीं 17.3। If Delhi scores 154, 17.4 over. If Delhi score 155, 17.5 over. If Delhi एक सौ छप्पन, सत्रह दशमलव पाँच ओवर। If Delhi score एक सौ सत्तावन, अट्ठारह ओवर। If Delhi score एक सौ अट्ठावन, अट्ठारह दशमलव एक ओवर। ये कुछ सिनेरियो था भाई।
दिल्ली आरसीबी राइवलरी आईपीएल की बात करें 2008 से 10 की बात करें तो दिल्ली ने पाँच मैच जीते, आरसीबी ने एक जीता, दस मैच हुए थे 2008 में। 2011 में 18 बार नहीं 2011 से 18 की अगर बात करें तो दिल्ली ने जो है एक मैच जीता, बेंगलोर ने तेरह मैच जीते और एक का रिज़ल्ट नहीं आया था। और 2019-20 की बात करें तो दिल्ली ने चार जीते और बेंगलोर एक भी मैच नहीं जीत सका। बात करते हैं Delhi Capitals Daredevil is now finished in each of the ten position in this point table, the only team do so far. मतलब हर पोजीशन में हमारा नाम होगा, अब चाहे कोई भी हो। आ, पहले पे पहुँचे थे 2009 2012 पे, दूसरे पे 2020 में इस साल, तीसरे पे पहुँचे 2019 में, चौथे में 2008 में, पाँचवें में 2010 में, छठे में 2016 और 2017 में, सातवें में 2015 में, आठवें में 2014 और 2018 में, नौवें पे 2013 में, आखिरी पोजीशन हासिल की थी दसवीं 2011 में। एक और है फैक्ट, ये है Nitish Rana last five innings, ये मैं शायद आप लोगों के साथ डिस्कस कर चुका हूँ। Jofra Archer's in over in इस आईपीएल, ये भी मैं आप लोगों के साथ डिस्कस कर चुका हूँ। ये मेरे पास दो दो बार आ गए हैं, खैर बात करते हैं। ये भी मैं आप लोगों के साथ डिस्कस कर चुका हूँ। Worst economy in power play this IPL, Jofra Archer Varun Aaron की। सिनेरियो नाउ, ये भी आपसे बात हो गई है। Scenario now to go Delhi, ये भी आप लोगों से बात हो गई है। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें जो है वो कंप्लीट हो जाती हैं। चलिए तो बढ़ते हैं हम अब इस मैच की तरफ कि एक्चुअल में मैच में क्या कुछ हाल हुआ। बैंगलोर ने खेले बनाए एक सौ बावन सात विकेट नुकसान पे पूरे 20 ओवर में। इनकी तरफ से हाईएस्ट रन जो है 50 रन की पार्टनरशिप पारी है, चालीस इकतालीस बॉल में पाँच ओवर और कोई छक्का नहीं इसमें था, और ये था पडिक्कल के नाम। चार रन दिल्ली ने एक्स्ट्रा खर्च कर दिए। दिल्ली की तरफ से बेस्ट बॉलिंग की बात करें तो वो है चार ओवर कोई मिड नहीं, तैंतीस रन तीन विकेट, और जो कि आते हैं नॉटजे के नाम। बैंगलोर ने बनाए चालीस रन मैंडेटरी पावर प्ले में। वहीं 19 ओवर में एक सौ चौवन पे चार मैच भी जीत लिया, क्वालिफाई भी कर लिया। अब इनकी तरफ से बेस्ट बैटिंग में रन आते हैं 60 रन की पारी जो कि रहाणे ने मारी छियालीस बॉलों में पाँच चौवे एक छक्के की मदद से। और बॉलिंग की बात करें तो छः रन बेंगलोर ने एक्स्ट्रा खर्च किए। बेस्ट बॉलिंग में चार ओवर छब्बीस रन दो विकेट, और ये लिए थे अहमद ने शहबाज अहमद ने। दिल्ली ने बनाया पावर प्ले में तिरपन रन। इस तरीके से हमारे मैचेस ख़त्म होते हैं पूरे के पूरे पचपन। अब अगली बार आएँगे तो बचे हुए मैचेस पर हम अपनी निगाह डालेंगे। तो ये था आज का शो जो कि थोड़ा सा एक्सटेंड हो चुका है। अब मैं बस आपसे इतना कहूँगा, अपना ध्यान रखिए, मुझे अपने दिलों में याद रखिए। शो छूट गया हो कल दोपहर तीन बजे रिपीट होगा। अपने दोस्तों और आस पड़ोस वालों को फ़ोन मिला के कहिए, एक शानदार सा शो आता है, सुना करें। मैं मिलूँगा अगले संडे फिर रात आठ बजे आईपीएल के बचे हुए थोड़े से मैचेस के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।